यह है आम जिन्दगी मैं अपने तुष्वन की चाल का नक्षा आत्में ने करकुंता हूँ यह है मेंटोस जिन्दगी तो क्या हाल चाल है सबके भई आज में बात करने जा रहा हूँ एक उस जमाने के हीरो की जिसकी पॉपलाइटी आज के जमाने के स्पाइडर मैन, सूपर मैन, आईनन मैन से भी कई गुनों जाजा थी अगर यह हलकी से स्माइल कर देते थे तो लड़कियां पागल हो जाची थी हलका सा डायलोग माद देते थे तो औरियंस पागल हो जाची थी आज हम देखने वाले हैं मिथुंदा के funny action, funny stunt, funny fight वाले scene पर वीडियो शुकरने से बहले आपको बता दूँ कि ये वीडियो सिर्फ entertainment के लिए तो क्रेप है इस वीडियो को हसी मजाग के निज़रे से देखना तो जैसे कम देख पा रहे हैं कि ये गंगीले बदमास एक गर्बती औरत को रसी से बांध के उसके पेट के ओपर फुटबॉल मार के उसको टॉर्चर कर रहे हैं लेकिन कब तक जब तक कि मिथुंदा की entry नहीं होती तो लो भई हो जाती है मिथुंदा की entry और मिथुंदा इन गुंदो के ही घर में इन गुंदो की फुटबॉल से इन गुंदो को ही पीड़ देते हैं वाँ रोनाल्ड और मैसे क्या करे लो भाई कुस्तो सिखो मिथुंदा से इन भाई साब ने फुटबल को जमीन के उपर टाच भी नहीं होने दिया और इन सारे के सारे गुंडों को धो भी दिया ऐसी फाइटें यूँ ही नहीं हो जाती भाई साब ऐसी फाइट करने के लिए बहुत ही फुल्तीला दिमाग चाहिए और बहुत ही पावरफल बॉड़ी जो किया सिर्फल सिर्फ मिथुंदा के पास कभी-कभी मिथुंदा थोड़ बहुत आलज भी कर जाते हैं और ये की जिगा पे खड़े खड़े या बैठे बैठे गुंडों को मार भी देते हैं इस सीन में मिथुंदा आ रहे हैं एक साइकल पे और सामने लगभग एक दर दिन गुंडे इनको मारने आ हैं पर मिथुंदा ने इनसे बचने के लिए कुछ जादा नहीं किया बस किया क्या कि साइकल पे बैठे बैठे ही मुक्के मार के इन गुंडों की ऐसी दैसी कर दी यही नहीं अगर मिथुंदा सो रहे हों और गुंडे आ के इनको उठाने की कोशिश करें तो पहले तो ये खटिये पे लेटे लेटे ही उनको खूब मारेंगे फिर उसके बाद जिस खटिये पे सोरे होते हैं उसी खटिये को उठाते हैं उसी खटिये से इन गुंडों को मार के इनकी खटिया खड़ी कर देते हैं कई लोग या डायलोग मालते हैं कि आखे निकालके गोटियां खेलूंगा या फिर आखे निकालके कंचे खेलूंगा पर मिथुन्दा कंचो की मदद से गुंडों के साथ खेलते हैं तो जैसे के आप देख सेथे हैं कि यहां पर गुंडे लोग मिथूंदा को मारना चाहते हैं लेकिन मिथूंदा तो लटक लटक के कभी इदर जा रहे हैं कभी उदर लेकिन इन गुंडों के हाथ नहीं आ रहे लेकिन ये समझ नहीं आया कि इस go down में गेहुं चाहल वाली बुरियों में कन्चे क्या कर रहें खेर अपने को क्या लेना देना कि ये कन्चे कहां से हैं हम बात कर रहे थें फाइट की तो मिथूंदा क्या करते हैं न इन बुरियों को लात मार के फाड देते हैं और ये कंचे जमीन के उपर गिल जाते हैं जहाँ पर गुंडे खड़े होते हैं फिर खुद जाके बीच में पड़े हुए एक टेबल के उपर अराम से बैठ जाते हैं और ये गुंडे लोग मित्युन्दा को मारने की कोशिश करते हैं मिठुनदा के पास आने की कोश्च करते हैं लेगिन कंचो की वज़ा से ये वही के वही गिल जाते हैं और 3600 प्रिकार के नोटंकिया करते हैं ये भाई साब तो अराम से बैठे होते हैं टेबल की उपर और गुंडे कंचो की वज़ा से अपने आभी मर जाते हैं देख लेओ बिना किसी बंदे को टच किये मिठुनदा ने पने दिमाग से खेल के इन सभी गुंडों को निप्टा दिया ये तो कुछ भी नहीं है अगर मिठुनदा मुवी में एक कपाहिज का रोल कर रहे हो और इनके सामने एक बहुत ही तगड़ा फाइटर हो तो जो मर जी हो जाए जीत तो मिठुनदा के ही हो नहीं है अब जैसे कि आप इस सीन में देख लो नहीं नहीं ये कैसे हो सकता है कि एक बंदा जिससे डंग से चला भी नहीं जा रहा हो वो अपने बैसाके निकाल के गुंड़े को मारता है और वो गुंड़ा हावा में फ्लिप करता हुआ सौफुर दूर जाके गिरता है पर अपने मिठ्वंदाने सिर्फ इतना ही नहीं किया बल्कि अपने हाथ से इस बैसाके को निकाला और इस बैसाके को तलवार की तरह इस्तमल करता हुए गुंड़े के पेट के आरबार कर दिया बैसाके से तलवार ये नहीं बलकि ये भाई साब दुनिया के किसी भी समान से हत्यार बना सकते हैं और इसी बात पे एक महान कभी स्रीश्री मित्थूंदाजी लिखते हैं ये बात इस कभी ने सिर्फ कही नहीं है बलकि करके दिखाईए इन भाई साब के हाथों में अगर गमचा भी हो तो वो गमचा भी किसी तलवार, किसी डंडे, किसी हत्यार से कम काम निकलता इस सिर्फ में गुंडों के पास बड़ी बड़ी बंदूके हैं और अपनी बंदूकों से मित्थूंदा के उपर गोलें चला रहे हैं इतनी नज़िक होने के बावजूद भी एक भी गोली मित्थूंदा को नहीं लगरी और मित्थूंदा इन गोलें से बच रहे हैं बचते बचते मित्थूंदा एक ट्रक की पीछे चुपने की कोशिश करते हैं पर गलती से ट्रक का टूल बॉक्स खुल जाता है उसके अंदर पड़े होते हैं अलग-अलग टूल्स जिनको देखने के बाद मित्थुन्दा की आखों के अंदर चमा का जाती है और ये भाई साब एक-एक करके एक-एक टूल को उठाते हैं और गुंडों के उपर माहना स्यू कर देते हैं भाई तुम गुंडे लोग ट्रेनिंग कहा से लेते हो तुमको बड़ा सा बड़ा हत्यार दे दिये जाए लेकिन फिल भी तुम हीरो से पिट कही आओगे अब तुम खुदी अपने अंदर जाको तुम्हारे पास इतने बड़े-बड़े हत्यार थे लेकिन मिथूंदा ने तुमको स्क्रूड रावर पाना फेक फेक के मारा है ऐसे ऐसे चिंदी हत्यारों से अगर तुम मरने लगे तो मार्किट में तुम्हारी क्या है जिदरा ज अगर आटा गोंद रहे हो और कोई गुंड़ा के इनको डिस्टॉप कर दे तो यह भाई सब आटे से भी माल देते हैं और अगर गलती से इनकी फाइट जिम में हो जाए तो यह भाई सब डंबल उठाके माल देते हैं इतनी क्रेटिवेटी आप लाते कहां से हो इतना सब कुछ एक आम इंसान करे ले सकता यह तो मिठोंदा ही हैं जो यह सब कर सकते हैं क्यूंकि यह तो महान है और आज के लिए इनकी इतनी महानता के कारणा में काफी हैं तो चलो भाई आज के लिए तना ही अगर आपके करना अब हम मिलेंगे अगरे वीड़ में